नमस्कार नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस सीरीज़ में जिसको हम कहते हैं थिंक स्ट्रेट, साफ साफ सोचें। इससे पहले कि हम लोग इसको पढ़ना शुरू करें, मैं चाहता हूँ थोड़ा सा मुझे कोई ज़नोगी ये बताए कि ZENOGA के हिसाब से हमारे थॉट्स कैसे बनते हैं, कैसे निकलते हैं। जब हाँ, थॉट्स की शुरुआत कैसे होती है, थॉट्स कैसे बनते हैं हमारे ब्रेन में। हाँ, इम्पल्स, बाहर से इम्पल्स, उसके बाद आया थॉट्स में thoughts suppressed, thoughts expressed, actions and feelings, ये भी है। ठीक, तो आज के चैप्टर का नाम है a brief history of thinking, एक छोटा सा इतिहास थिंकिंग के बारे में। विचार बहुत ज़रूरी हैं, लेकिन सारे के सारे विचार एक जैसे नहीं होते, बराबर नहीं होते। आपके विचारों की क्वालिटी सबसे इंपॉर्टेंट है। तो रोमन एम्परर और स्टोइक फिलोसोफर मार्कस ऑरेलियस कहते हैं, इसको बहुत अच्छे तरीके से कहते हैं, the universe is change, our life is what our thoughts make it. ये जो ब्रह्मांड है वो तो बदलाव है, लेकिन वो बदलाव आता कैसे है? हमारे विचारों से। The universe is change, ये यूनिवर्स एक तरह का चेंज ही है, बदलाव है। Our life is what our thoughts make it, लेकिन हमारी लाइफ को जो बनाता है वो हमारे थॉट्स बनाते हैं। यूनिवर्स अपने आप बदले, लेकिन हम चाहें तो अपने हिसाब से, अपने थॉट्स के हिसाब से बदल सकते हैं। अगर आप थोड़ा सा अपने आसपास की लाइफ को देखेंगे तो आप देखेंगे बहुत तेज़ी से चीज़ें बदल रही हैं। जॉब्स डिसअपियर, ढेर सारी नौकरियाँ ख़त्म हो जा रही हैं। Smartphones turn you into a zombie, आपके स्मार्टफोन से आप लोग एकदम ज़ॉम्बी बन जा रहे हैं। श्रीश का और गरिमा का और वैभव का मोटे होने का रीज़न ही है स्मार्टफोन। अगर मैं भी आपकी जगह इस जनरेशन में पैदा होता तो मैं भी ऐसे ही होता। हमारी जनरेशन में स्मार्टफोन था ही नहीं, इसलिए मज-, मजे करने के लिए मजबूरी में नीचे जाके खेलना पड़ता था, और जब तक वो था तब तक वैभव भी पतला था। तो स्मार्टफोन आपको ज़ॉम्बी बना रहा है। एजुकेशन कॉस्ट यू थाउजेंड्स, और जो पढ़ाई लिखाई है उसकी वो महंगी होती जा रही है। The cost of living increases rapidly, आपके रहने खाने का जो खर्चा है वो बढ़ते जा रहा है। सैलरीज डोंट, लेकिन सैलरीज नहीं बढ़ रही हैं उस हिसाब से। You have less time for yourself. इतना सब टेक्नोलॉजी आने की वजह से आपके पास ढेर सारी चीज़ें फास्ट हो रही हैं, लेकिन एक चीज़ आपके यहाँ कम हो रहा है, आपके टाइम आपके लिए कम होती जा रही है। इस तरह की चीज़ें आसपास में हो रही हैं। अगर आप मेरी तरह हैं तो ये जो भी दुनिया बदल रही है उसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, बल्कि सोचना नहीं कहेंगे उसको, बोलेंगे वरी करना या अनसर्टेनिटी सोचना। ये सोचना कि हाय राम क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा, अरे मैं सर्वाइव कैसे करूँगा। तो देखा जाए तो अपने थॉट्स का मालिक बनना बहुत मुश्किल काम है, चैलेंजिंग है। ये जो लोगों की इच्छा है कि अपने विचारों को अपने कंट्रोल में कर लूँ, ये बहुत पुरानी इच्छा है, बहुत ही पुरानी, जितनी पुरानी ह्यूमन सिविलाइजेशन है। मतलब जब इंसान एक सभ्य इंसान की तरह रहना शुरू किया, क्योंकि उसके पहले क्यों नहीं, उसके पहले लोग सोचते नहीं थे। <laughs> फिफ्थ सेंचुरी बीसी से पूरी दुनिया के लोग एक चीज़ पर अग्री करते हैं, human mind is an instrument that solves problem. हमारा जो ब्रेन है, mind है, वो एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो प्रॉब्लम सॉल्व करता है। और बहुत से फिलोसोफर्स इसको मानते हैं कि किस तरह के आपके थॉट्स हैं वैसे ही आपकी लाइफ होगी। लेकिन क्या सही पूछिए, आप लोग अपने दिन में देखते हैं कि आपकी थॉट्स की क्वालिटी कैसी है?
आज बेचारा वो आया था ड्राइवर और बोलता है हमने अपने तीनों बच्चों की कसम खा रहे हैं। बहुत दिनों बाद ये कान में मेरी आवाज़ गई है। ये सब कसम खाने वाली चीज़ इलाहाबाद में होती थी मम्मी लोगों के साथ। वो डेस्परेट और दुखी था, वो अपनी बात को एकदम मजबूरी से समझाना चाहता था। मैंने उसको फिर आज ही बोला, मैंने कहा देख भाई, कुछ दिन पहले तूने मुझे कहा था ना कि मैं अपने घर से यहाँ तक इसलिए नहीं आ पाया क्योंकि मेरा जैकेट नहीं था। नॉर्मली वो इस तरह की चीज़ों को नहीं करता, जैकेट वैकेट नहीं होता, आता जाता है। तो हाँ सर। मैं कहा तो फिर उसने क्या बोला था उन्होंने मुझे? उसने मुझे कहा था कि सर हम थोड़ा, हमारी समझ कम है, हम सोच नहीं पाते, बोल नहीं पाते, इसलिए तो हम क्लास में बैठते हैं। मैंने कहा यही सोच के बच्चों की कसम मत खा तू, कम से कम तू काम करवा पाएगा करवा, नहीं करवा पाएगा मत करा, लेकिन बच्चों की कसम मत खा। तो ये क्वालिटी ऑफ थॉट है। इसलिए जब कभी आप गरिमा से या गरिमा आपसे परेशान होते हैं, that's a bad quality of thought. अरे मैं, मुझे करना है, वो काम करना है, दैट्स अ वेरी सड़ा हुआ quality of thought. From Confucius to Socrates to Descartes to William James, they all talk about their methods of thinking. पुराने पुराने सब फिलोसोफर्स का नाम है, कन्फ्यूशियस से लेकर के सुकरात, सुकरात से लेकर के डेस्क्रीट, ये भी एक फिलोसोफर हैं, डेस्क्रीट से लेकर विलियम जेम्स जो कि इस बुक में शुरुआत में बात हुई, ये सब के सब यही बोलते हैं मेथड्स ऑफ थिंकिंग, उनका अपना अपना तरीका है सोचने का। हम लोग बड़े नाइव हैं जब हम बिजनेस के बारे में सोचते हैं, काम के बारे में सोचते हैं, बहुत नाइव हैं। नाइव मतलब हम्म हाँ, बच्चे हैं, हम लोग को दुनिया को देखना नहीं आता। ओरेकल ऑफ डेल्फी का नाम सुना है? नहीं। उसने बोला था ओरेकल ऑफ डेल्फी को सुकरात ने, एक चीज़ मैं जानता हूँ कि मैं कुछ नहीं जानता हूँ। ये बहुत पावरफुल चीज़ है। अगर मैं कोई चीज़ कर रहा हूँ तो हो सकता है उसका वजह है मुझे लगे कि ये है, क्या पता कोई और वजह हो। मैं कहूँ, जैसे मैं अभी कहता हूँ, इस लड़के ने मेरा हाथ पैर दर्द करवा दिया योगा करवा के, तो मैं गया क्यों? कल तो किया, आज सुबह दर्द हो रहा था फिर भी गया मैं। मेरे को लगता है कि इन्होंने मेरा दर्द करवाया, लेकिन इसके पीछे वजह तो कुछ और भी हो सकती है। मैं बात कर रहा हूँ अ स्टेट वेयर हम, हम ये बोलें कि आई डोंट नो एनीथिंग। हम अपने दिमाग में बोलें ठीक है ये वजह मैं जानता हूँ, लेकिन इसके अलावा और भी कुछ वजह हो सकती है। जैसे भूख होती है पेट में ना, ऐसे ही mind की जो भूख की स्टेट है वो ये है, I know nothing. जिस बंदे को ये लगता है कि ये जो सर है ना वो वही बकवास करते रहते हैं हमेशा, मैं जानता हूँ, वो आदमी कुछ नया नहीं सीख सकता। I know nothing is the state जिसमें आप एक वैक्यूम की तरह चीज़ों को सक करते हैं। इसीलिए सुकरात को बोला गया most wisest man on earth, कि ये आदमी किसी से मिलता है, ध्यान से उसकी बातें सुनता है, एज if वो जानता ही नहीं उसके बारे में। तो ये उसका ऐसा नहीं कि उसको कुछ पता नहीं है। अरे भाई सुकरात बोल रहा है I know nothing, तो इसका मतलब उसको कुछ पता नहीं है। इतना उसकी किताबें पढ़ी जाती हैं दुनिया भर में, वो ओशो और कृष्णमूर्ति जैसा फेमस आदमी है इतने सालों पहले, तो उसको कुछ नहीं पता था। नहीं, it is a way of thinking कि जब आप किसी की भी बात सुनते हो, चाहे आप एक स्वीपर की बात सुनते हो, चाहे एक, एक ड्राइवर की बात सुनते हो, आप ऐसे सुनते हो कि मैं नहीं जानता है क्या बोल रहा है, मैं पहले से प्री बायस्ड नहीं हूँ, let me know him exactly what he is saying. It's a way of thinking. सबसे पहला स्टेप क्या था? I know nothing, एक प्योर साइलेंस का स्टेट सुकरात का। उसके बाद डेस्क्रिट्स जो सेवनटीन सेंचुरी में रहे थे, इस चीज़ को एक और स्टेप आगे लेकर गए। उसने हर चीज़ को क्वेश्चन करना शुरू कर दिया, यहाँ तक कि मैं हूँ कि नहीं इसको भी। फिजिकली तो जिंदा रहा होगा, सांस लेता रहा होगा, खाना खाता रहा होगा, लेकिन मन के अंदर में उसके क्वेश्चन उठता रहा होगा कि मैं हूँ क्या। जैसे रात को सपना देखता है तो कौन सपना देखता है? एक आदमी है और कल मर गया, जो मर गया तो वो है क्या? ये आपको कैसे पता कि आप सपना नहीं देख रहे हैं? मैट्रिक्स में एक जैन मॉन्क के साथ हुआ था ऐसे ही, वो सुबह उठा ऐसे कंफ्यूज बैठा है, तो बोलता है क्या हुआ? उसका दोस्त बोलता है, बोलता है मैंने सपना देखा कि मैं उसमें मक्खी हूँ। तो ठीक है, मक्खी सपना देख लिया, बात खत्म हो। बोलता नहीं, टेंशन उसकी नहीं है, टेंशन उसकी है, ऐसा नहीं, ऐसा भी हो सकता है कि मक्खी सपना देख रही है कि मैं हूँ। एक सिंपल तरीके से समझिए, सुकरात बोलता है I know nothing. वो बहुत अच्छा आदमी था, इसी तरीके से वो दुनिया को समझता था। ये भाई साहब बोलते हैं नहीं नहीं, मैं ना, मैं सोच सकता हूँ इसलिए मैं हूँ। ये सेंटेंस को आप याद रखिए, धीमे धीमे आप समझ जाएंगे क्या है इसका मतलब। मैं सोच सकता हूँ इसलिए मैं हूँ, बस इतना याद रखिए। रेने डिस्क्रिट्स का ये खोज था। तो आपका थॉट कितना भी बेवकूफ़ी भरा हो, लेकिन एक बात पक्का है कि आप हैं, आप एग्जिस्ट करते हैं। क्या आपने अभी कभी अपने थॉट्स को देखा है, कभी उसको लिखा है? मैं आपको चैलेंज करता हूँ कि आप इसको ट्राई करिए एक दिन के लिए। हर दो तीन घंटे में कोशिश करिए कि आप बैठिए और अपने mind में क्या चल रहा है, कौन से थॉट्स चल रहे हैं, उसको लिखिए। अपने थॉट से डरिए मत, अपने आप से डरिए मत। जब आप देखेंगे तो ज़्यादातर थॉट्स का कोई मतलब नहीं निकलता। ये आपकी प्रॉब्लम नहीं है, ये पूरी ह्यूमन प्रजाति अपने आप में एक कंफ्यूज्ड, कॉन्फ्लिक्टेड स्पीसीज़ है। आपके मन में एक तरफ आएगा आराम कर लूँ, एक तरफ आएगा काम कर लूँ, एक तरफ आएगा नहीं अमीर बन जाऊँ, एक तरफ आएगा नहीं मैं साधु बन जाऊँ, फ़कीर बन जाऊँ। तो ढेर सारे डेस्क्रिट्स को भी लगता था उसके ब्रेन में ढेर सारे कॉन्ट्राडिक्टिंग थॉट्स हैं। इसका वजह क्या है?
ई सेंटर है, एक आई सेंटर।
वेरी गुड, एक ई सेंटर है, बल्कि एक आई सेंटर है और एक एस सेंटर है। एस सेंटर में कोई इंटेलिजेंस नहीं होती, वो ब्रूट फोर्स होता है, एग्जैक्ट ऑपोजिट होता है। डेस्क्रिट्स का जो सबसे इंपॉर्टेंट डिस्कवरी थी, आइडिया था, वो ये कि जो भी बिलीफ है आपके अंदर में उसका सोर्स खोजो कि मैं उस चीज़ को क्यों बिलीव करता हूँ। Not the, not the belief itself. नहीं नहीं, आप बिलीफ को क्वेश्चन मत करो, आप उसका सोर्स खोजो कि अगर मैं भगवान पे बिलीव करता हूँ या मैं किसी मार्केट पे बिलीव करता हूँ या किसी इंसान पे बिलीव करता हूँ तो क्यों करता हूँ, उसका सोर्स क्या है।
ये कहाँ से आया है ऐसा?
हाँ, हमारे ज़्यादातर जो बिलीफ्स हैं वो या तो हमारे या दूसरों के परसेप्शन से आए हैं कि उसको लगता है ऐसा है या मुझको लगता है परसेप्शन से। कितने आइडियाज़ आपके हैं जो आपके नहीं हैं, दूसरों ने बताया तो आप मान लेते हैं। अरे उसने कहा ये अच्छा फ़ोन है, एक लाख अस्सी हज़ार का फ़ोन है तो अच्छा होगा ही, क्योंकि एक लाख अस्सी हज़ार बहुत महंगा है, बहुत बड़ा अमाउंट है। और किसी उस पर जूते पर ऐसे टिक वाला निशान लगाओ तो जूता अच्छा होगा ही होगा। अगर thinking के कोर पे जाइए तो ये क्या है? हमारी एबिलिटी जिसमें हम सेपरेट कर सकते हैं ट्रूथ को फ्रॉम फॉल्स। आपके सामने दो थॉट्स रखे हों, उसमें से कौन सा थॉट सही है, कौन सा थॉट गलत, ये चीज़ अगर आप पकड़ सकें तो आपको थिंकिंग आ गई। अगर कोई आदमी आपको, आपको शिकायत करता है कि उसने ऐसा ऐसा बोला है, आप उसको आराम से ध्यान से सुनिए और अपने मन में देखिए कि ये सच है कि झूठ। आप उसको ध्यान से देखते रहेंगे, आप, आप पकड़ पाएंगे। नहीं तो अच्छा उसने ऐसा बोला, अभी बताता हूं मैं उसको। आप फेस वैल्यू पर सच को झूठ या झूठ को सच मान लेंगे। सच क्या है, झूठ क्या है, इसको समझने के लिए इसको एक प्रैक्टिकल तरीके से देखते हैं। विलियम जेम्स कहते हैं जैसे ही कोई थॉट आया तो उसको थोड़ा सा उसकी कैटेगरी से अलग हटकर देखिए, looking away from the first thing, जो भी दिख रहा है फेस वैल्यू पर उससे अलग हटकर देखिए। आज मैंने यही किया, सीढ़ी बनी, जो बाहर सीढ़ी बन रही है उसमें ऑलमोस्ट पंद्रह सौ रुपये हमारे वेस्ट हुए, पंद्रह सौ हुए ना बर्बाद, सत्रह सौ रुपये बर्बाद हुए, और उसमें किसी की गलती नहीं है, लेकिन सबके mind में किसी न किसी की गलती निकल रही है। बड़ी मम्मी के हिसाब से मैनेजर की गलती है, मैनेजर के हिसाब से अनुज की गलती है, अनुज के हिसाब से हमारी गलती नहीं है। तो जब आप फेस वैल्यू पे देखेंगे और इन लोगों को देखेंगे जो लोग गलती निकाल रहे हैं, तो वो लोग कैटेगरी के हिसाब से देख रहे हैं। अगर पैसा नुकसान हुआ है तो किसी न किसी की गलती होएगी, नुकसान मतलब गलती। लेकिन आप जब ध्यान से देखते हैं तो आप पूछिए, thought should serve useful purpose. इस पूरी चीज़ में क्या चीज़ यूज़फुल है, हम लोग सब सीख गए। हम लोग ये सीखे कि अभी मैनेजर साहब को सिविल का काम का कोई आइडिया नहीं है। दूसरा, हम लोग इस काम को प्लानिंग के बिना कर रहे थे, पाइप निकली है और किसी ने देखा ही नहीं। अभी दो चीज़ तो मैं समझाऊँ, thoughts should serve a useful purpose. Thoughts को काम करना चाहिए। इसलिए जब आप कुछ बोलते हैं ना, अगर वो काम का नहीं है, यूजलेस है, तो आपने एक रॉन्ग थॉट ले लिया अपने दिमाग में। विलियम जेम्स कहते थे अगर आपने एक गलत थॉट ले लिया तो आप डिप्रेशन में चले जाएंगे, क्योंकि गलत थॉट आपके ब्रेन का अवेयरनेस सक करता है, वो आपको थोड़ा सा बेवकूफ़ बनाता है, वो एक ऐसा केमिकल निकालता है जो आपको खाली आईक्यू कम नहीं करेगा, आपको दुखी भी करेगा, वो शोर मचाता है दिमाग में। विलियम जेम्स कहते थे अगर उसका कोई यूज़फुल पर्पज़ नहीं है, तो अगर वो यूजलेस थॉट है तो फिर वो नहीं होना चाहिए। और अगर आप ऐसा आप कर सकते हैं, यूज़फुल थॉट्स को यूजलेस थॉट्स से सेपरेट कर सकते हैं, इसका मतलब आप स्ट्रेट थिंकिंग कर पा रहे हैं, साफ साफ सोच पा रहे हैं। बल्कि देखा जाए तो जितनी भी थिंकिंग हम करते हैं वो सब एक मेथड ही है, तरीका ही है। आपके थॉट्स उंगलियों की तरह होते हैं, वो एक इंस्ट्रूमेंट की तरह काम करते हैं, पेचकस की तरह, चाकू की तरह। लेकिन मेरे मन में आ गया ये आदमी बुरा है, ये आदमी बुरा है तो क्या वो यूज़फुल है? अभी चाची बेचारी दुखी हो रही हैं कि मेरी शादी में तुम लोग नहीं आए और उस दुख को मेरे को बता रही हैं। क्या ये थॉट यूज़फुल है? अगर आप इसको दो तीन चार बार पूछेंगे तो आप बोलेंगे नहीं यार, ये थॉट तो बिल्कुल काम का नहीं, फेंक दो, ये छिलका है, ये आलू का छिलका है, इसको हम नहीं पका सकते। लेकिन लोग उसी यूजलेस थॉट को बचा के रखते हैं क्योंकि वो कभी नहीं पूछते कि क्या ये थॉट्स यूज़फुल है। ये थॉट्स जो होते हैं ये बहुत ही कॉन्फ्लिक्टिंग इंस्ट्रूमेंट है। शक्ल दिखते में लगता है कि एकदम आदमियों की तरह है, बोल रहा है थॉट हमको, ये विलन है, ये अच्छा आदमी है, मैं जानता हूँ इसने ख़राब किया। इतना स्ट्रांगली हमसे बात करता है हमारा थॉट्स कि हमको लगता है वो यूज़फुल है। कॉन्फ्लिक्टिंग इंस्ट्रूमेंट है, ये ईजी इंस्ट्रूमेंट नहीं है यूज़ करना। हेनरी फोर्ड वो बोलते थे, thinking is the hardest work there is. सोचना सबसे मुश्किल काम है और शायद इसीलिए बहुत कम लोग हैं जो इसमें घुसते हैं, सोचने का काम। Thinking is not only hard, it is single most important thing in life. तो ठीक है, थिंकिंग मुश्किल तो है, लेकिन इसके साथ साथ ये सबसे इंपॉर्टेंट काम है लाइफ में, सोचना, काम का सोचना। इसलिए याद रखिएगा, the quality of your thoughts determine the quality of your lives. जिस तरह के आपके थॉट्स होंगे उसी तरह की आपकी लाइफ होगी और हमारे डिसीजंस हमारे ही थॉट्स में से निकल के आते हैं। तो ये था ब्रीफ हिस्ट्री ऑफ थिंकिंग। तो ऐसे खेल खेल में देखिएगा अपने थॉट्स को। जो आदमी आराम से कोई काम कर सकता है ना, उसका कोई काम छूटेगा नहीं, और ख़ासतौर से इंपॉर्टेंट काम नहीं छूटेगा। और जो डेस्परेट होकर के सोच रहा है और काम कर रहा है, वो बेचारा कुछ करेगा, कुछ छूटेगा और लास्ट में दिमाग खराब ही रहेगा उसको। ठीक है।